नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका VIDYANJALI IAS में। आज की डेट है ट्वेंटी फेब 2022 और आज का फिर से हमारा डिस्कशन स्टार्ट है। आज भी कई सारे टॉपिक्स हैं, टॉपिक्स हम आगे सभी देखेंगे, यहाँ लिस्ट के लिए अभी स्पेस नहीं है। और Political Science and International Relations, राजनीति विज्ञान और अंतर्राष्ट्रीय संबंध, GS paper 2 IAS PCS का या अदर स्टेट्स हैं, NET, JRF, PGT, assistant professor, JNU, BHU, DU, BA MA जो CLAT वगैरह के एग्जाम होते हैं, अर्थात ऐसा कोई भी एग्जाम जिसमें INDIAN CONSTITUTION, POLITY और GOVERNANCE आता हो, हिंदी में भारत का संविधान, राज्यव्यवस्था और शासन, जिसमें हमारा सोर्स क्या है, THE HINDU, The Indian Express, PIB। और जो हम इसके साथ में जो बैकग्राउंड डिस्कस करते हैं उस बैकग्राउंड के लिए हम बुक्स रेफर करते हैं, एम लक्ष्मीकांत, डी डी बसु और सुभाष कश्यप, या जो है बेयर एक्ट या बी एल फाड़िया, या जब कोर टॉपिक आते हैं तो ओ पी गुआवा वगैरह, इन सबको हम फॉलो करते हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं आज का डिस्कशन। और आज के डिस्कशन में हमने थोड़ा सा चेंज किया है, इसका जो प्रोसेस है उस प्रोसेस को हम लेकर के आए हैं क्वेश्चन आंसर की फॉर्मेट में। मीन्स पहले हम क्या करेंगे, उस पर क्वेश्चंस देखेंगे उसके, और फिर उसके बाद हम उसका डिस्कशन करेंगे डिस्कशन डिटेल में। तो आइए स्टार्ट करते हैं। आज जो हम टॉपिक उठा रहे हैं, कवर कर रहे हैं, ये पूरी एक सीरीज चलेगी International Relations and Organisations, या हम इसको कह सकते हैं जो अंतर्राष्ट्रीय संस्थाएँ वगैरह उनसे रिलेटेड जो क्वेश्चंस आते हैं, या हम कह सकते हैं कि इंटरनेशनल करंट अफेयर, उसकी हम बात करें तो यहाँ से इस प्रकार के क्वेश्चंस बनते हैं। तो देखो पहला क्वेश्चन हमारा है आज का, और हम डेली कोशिश किया करेंगे करीब 5 क्वेश्चन डेली डिस्कस करेंगे। और डिस्कशन तो हमारा होगा टॉपिक का, टॉपिक के साथ में हम ये देखेंगे कि उससे अब तक क्वेश्चन किस प्रकार के आते हैं, ओल्ड ईयर क्वेश्चन हम उठाएँगे और उनका करंट में हम क्या करेंगे, एनालिसिस करेंगे और उनका आंसर भी आपको मिलेगा। पीडीएफ आपको टेलीग्राम पे मिल जाती है, आप प्लीज़ टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लें। तो देखिए आज का क्वेश्चन क्या है, in the year 2021 India hosted which of the following international events. India ने कौन सी जो इंटरनेशनल इवेंट्स हैं अंतर्राष्ट्रीय, उनको क्या किया है, होस्ट किया है। देखो होस्ट की बात हो रही है, पार्टिसिपेशन की बात नहीं हो रही है। तो पहला है India-Central Asia dialogue, क्या इसको India ने होस्ट किया। दूसरा है security dialogue focusing on Afghanistan, और तीसरा है Quad Leaders' Summit. तो देखो सेंट्रल एशिया और security dialogue focusing on Afghanistan, इन दोनों को India ने होस्ट किया था, ठीक है। बाकी ये जो क्वाड है, क्वाड में जो Japan, Australia, यूएसए और India, ये जो चार कंट्रीज में India ने पार्टिसिपेट ज़रूर किया, लेकिन इसको होस्ट नहीं किया। होस्ट करने का मतलब है जो लीडर हो जो उसका, जबकि इसको होस्ट किसने किया था? इसको होस्ट किया था यूएसए ने, अमेरिका ने, ठीक है। आइए अब इसका हम एक्सप्लेनेशन देख लेते हैं। तो आप आपके हिसाब से देखो आंसर कौन सा इसका करेक्ट होगा, तो एक और दो दोनों सही हैं, क्योंकि ये इन दोनों को ही India ने क्या किया था, होस्ट किया था। आइए आगे हम इसका एक्सप्लेनेशन देख लेते हैं। देखो थर्ड Central Asia dialogue जो हुआ था उसको हमारे जो फॉरेन मिनिस्टर हैं एस जयशंकर प्रसाद, उन्होंने इसको होस्ट किया था। और जो सेंट्रल एशियन डायलॉग जो Afghanistan को लेकर के था, इसको अजीत डोभाल जो नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र हैं, उन्होंने क्या किया था, इसको होस्ट किया था। जबकि क्वाड जो समिट है उसको वाशिंगटन डीसी में कहाँ ऑर्गेनाइज किया गया था या होस्ट किया गया था, इस समिट को 24 सितंबर 2021 को। ये किसने किया था, यूएसए ने। तो हमारा यहाँ से आंसर मिल जाता है। आइए नेक्स्ट हम आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कंसीडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट्स, इनको देखिए कि most of India's trade with Central Asian countries comes from Kazakhstan oil exports to India. Means Bharat के साथ जो मोस्ट ऑफ द व्यापार होता है सेंट्रल एशिया से, ठीक है, वो, वो किस देश के थ्रू हो रहा है, कजाकिस्तान के थ्रू, पहला स्टेटमेंट। दूसरा, Chabahar connects India to Central Asian countries by road and rail through Iran. जो चाबहार पोर्ट है वो Iran के थ्रू, क्योंकि ये पोर्ट कहाँ पर है, Iran में है, तो ये सेंट्रल एशिया से कनेक्टिविटी प्रोवाइड करवाता है, कैसे, रोड के थ्रू और रेल के थ्रू। तो आपको जब भी आंसर सॉल्व करने होते हैं तो ऐसे वर्ड्स को ज़रूर देखना है, जो कीवर्ड होते हैं उन्हीं के हिसाब से आपको आंसर सॉल्व करना है। तो पहला, क्या जो सेंट्रल एशिया का जो ट्रेड India के साथ होता है उसमें से ज़्यादातर हिस्सा कजाकिस्तान का है, प्लस चाबहार पोर्ट के थ्रू जो कनेक्टिविटी है सेंट्रल एशिया के साथ, ठीक है, मध्य एशिया के साथ, वो रोड और रेल दोनों के थ्रू है। तो हम देख लेते हैं भाई इसमें कौन से हमारे ऑप्शंस जो है करेक्ट हैं। तो आपके हिसाब से देख लीजिए, आप मेरे को बताइए, इसका आंसर यहाँ नहीं दे रहा हूँ, चलो आप बताइए मेरे को इनमें से कौन सा स्टेटमेंट इनकरेक्ट है, ये ध्यान रखना है हमको। बताइए इनकरेक्ट कौन सा है इसमें से। तो सिंपल सी बात क्या है कि इसका, ये गलती से क्लिक हो गया, हाँ, इसका आंसर रहेगा हमारे पास डी, क्योंकि इनमें से कोई भी इनकरेक्ट नहीं है, दोनों ही स्टेटमेंट क्या हैं, करेक्ट हैं। तो आप ध्यान रखेंगे इस बात को। इस प्रकार से अब तक तो मतलब ये जो आपको क्वेश्चंस मिल रहे हैं, ये क्वेश्चन कौन से हैं जो ओल्ड ईयर में पूछे जा चुके हैं। तो इसी टाइप से क्वेश्चंस आते हैं CURRENT AFFAIRS से रिलेटेड, तो उसमें बैकग्राउंड भी हो सकता है उनका और करंट से रिलेटेड कुछ इश्यूज उनके साथ में हो सकते हैं।
आइए इसका एक्सप्लेनेशन देख लेते हैं। तो देखो सेंट्रल एशिया से हमारा India के साथ में बहुत ज़्यादा ट्रेड नहीं है, केवल दो बिलियन डॉलर के आसपास का है, और वो भी किसकी वजह से, कजाकिस्तान से जो ऑयल का एक्सपोर्ट होता है India के लिए। दूसरी बात देखो, पाकिस्तान के थ्रू हमारा रास्ता बंद है सेंट्रल एशिया में जाने के लिए, इसीलिए India के जो रिलेशंस हैं वो चाहबार के थ्रू जाते हैं। चाहबार क्या है अभी आगे हम देखेंगे, Iran का पोर्ट है। तो हम सेंट्रल एशिया से जो कनेक्टिविटी इस पोर्ट के थ्रू बनाते हैं, और इसके थ्रू पोर्ट के हम और किसके थ्रू कनेक्ट होते हैं, हम international north south transit corridor, इसके थ्रू भी हम कनेक्ट होते हैं। ये हमने पहले लेक्चर्स में देख चुके हैं, हम इसका डिस्कशन कर चुके हैं। और एक पोर्ट और है Iran का ही, कौन सा, बंदर अब्बास पोर्ट, ये भी हम पहले देख चुके हैं, ठीक है। ये और देख लीजिए यहाँ पे। तो India का इन्वेस्टमेंट इन दोनों पर है, बंदर अब्बास और चाबहार पोर्ट वगैरह से India के मीन्स Iran के साथ अच्छे रिलेशंस हैं। तो India ने welcome किया है उन देशों का जो चाबहार पोर्ट का जो एक टर्मिनल है, ठीक है, शहीद बेहिश्ती टर्मिनल, उसके थ्रू ये देश क्या कर सकते हैं, India के साथ व्यापार कर सकते हैं। तो यहाँ पर आपको समझ में आ गया होगा, ये आप देख लीजिए, ये हो गया आपका देखो यहाँ पर चाबहार पोर्ट, और ये हो गया आपका सेंट्रल एशिया, सॉरी वो बहुत ज़्यादा हो गया, ये, ये वाला सेंट्रल एशिया हो गया, ठीक है। अब India अगर इधर यहाँ जाना चाहता है तो देखो बीच में है पाकिस्तान, ठीक है, इस्लामाबाद पाकिस्तान, ये हमको रास्ता नहीं देता है। तो इसलिए हम, हम क्या कर रहे हैं, इस चाबहार पोर्ट से यहाँ से ऐसे जाते हैं, जो पानी के जहाज़ हैं, शिप हैं, और फिर यहाँ से वो सेंट्रल नॉर्थ साउथ कॉरिडोर को चले जाओ, रसिया की तरफ चले जाओ, या कजाकिस्तान, ताजिकिस्तान, किर्गिस्तान वगैरह, ये जो कंट्रीज हैं इस एरिया में, सबके साथ हमारा व्यापार इस पोर्ट के थ्रू हो जाता है। तो आप ध्यान रखेंगे, इन पोर्ट्स को आप देख लीजिएगा एक बार कि ये कौन-कौन से पोर्ट हैं और कहाँ पर हैं। नैरोबी हो गया या जकार्ता हो गया, अ, इसका श्रीलंका का एक पोर्ट और है हम्बनटोटा, बहुत पॉपुलर है, ध्यान रखिएगा, ठीक है। नेक्स्ट हम आगे बढ़ते हैं। India currently has bilateral free trade agreement. हमारा FTA किन किन देशों के साथ में है, वो भी कैसा, बायलेटरल की बात हो रही है। बायलेटरल क्या होते हैं, ये वो होता है जिसमें दो कंट्रीज होते हैं, एक देश इधर हो गया और एक देश उधर हो गया, इन दोनों के साथ में आपस में एग्रीमेंट होता है फ्री ट्रेड का। अब India का ऐसे किस किस कंट्री के साथ में हमारा FTA है, तो देखो क्या Japan के साथ है, क्या Australia के साथ है, क्या United Kingdom के साथ है, क्या Singapore के साथ है। तो देखो हमने एक लेक्चर में देखा भी था कि Australia के साथ और United Kingdom, किंगडम के साथ अर्थात ब्रिटेन के साथ में अभी क्या चल रहा है, डिस्कशन चल रहा है अभी, और अभी वो फाइनल नहीं हुआ है। लेकिन हमारे जो FTA ऑलरेडी साइन हो चुके हैं वो एक तो Japan के साथ हो चुका है और एक Singapore के साथ हो चुका है। तो कौन-कौन से करेक्ट हो जाएंगे हमारे, एक और चार, कहाँ है देख लीजिए, एक और चार, सी। क्लियर। चलिए आगे बढ़ते हैं।
इसका आंसर हमारे पास सी हो गया। तो देखो India का डायलॉग विद इसराइल अभी मीन्स कंक्लूडिंग ए फ्री अभी डायलॉग में है। दूसरा हमारा और किस किस के साथ डायलॉग चल रहा है इसके FTA को साइन करने के लिए हम कोशिश कर रहे हैं, एक तो यूनाइटेड अरब एमिरेट्स के साथ, United Kingdom के साथ, Australia के साथ और कनाडा के साथ, ठीक है। और हमारा अभी किस किस के साथ में है, Japan के साथ में और Singapore के साथ में हमारा FTA पहले से साइन हो चुका है। नेक्स्ट हम आगे बढ़ते हैं, कंसीडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट्स। देखो ये क्वेश्चन क्या है कि Henley Passport Index, ये एक इंडेक्स होती है और इस इंडेक्स से अभी मीन्स पहले भी क्वेश्चंस आ चुके हैं तो इसको देख लेते हैं कि Henley Passport Index ranks a country passport. ये हम जो दो देश होते हैं उनके पासपोर्ट को क्या कराती है, रैंक कराती है कि किसका पासपोर्ट कितना पावरफुल है और किसके बेसिस पर, according to number of destinations holders can access without prior visa and is based on data from International Air Transport Association. इसका सिंपल सा हिंदी में मतलब क्या है, ये एक पासपोर्ट इंडेक्स है और ये बताती है कि कौन से देश का पासपोर्ट ज़्यादा पावरफुल है। अब ये कैसे डिसाइड होता है, ये ऐसे डिसाइड होता है तो ऐसे कौन से कंट्री हैं जिनके लोग बिना वीज़ा के, विदाउट वीज़ा कितने देशों की यात्रा कर सकते हैं, तो उसका पासपोर्ट क्या माना जाएगा, सबसे ज़्यादा पावरफुल, जिसके लोग, जिसके सिटीजन्स बिना बिना वीज़ा के जितने ज़्यादा कंट्रीज़ को घूम सकते हैं। और इसके पास ये डाटा कहाँ से आता है, इंटरनेशनल एयर ट्रांसपोर्ट एसोसिएशन के थ्रू। अब दूसरे, दूसरा statement, India now has visa free access to more than hundred countries. क्या India की ऐसे इतना अच्छा पासपोर्ट है India का कि सौ देश, हंड्रेड कंट्रीज़ को India के सिटीजन बिना वीज़ा के घूम सकते हैं? तो ये स्टेटमेंट में से कौन-कौन सा हमारा करेक्ट है? तो देखो पहला स्टेटमेंट तो हमारा करेक्ट है, ये वाला कि हाँ ये Henley Passport Index है और ये ये वाली सिचुएशन बताता अभी जो बात हुई। लेकिन India का पासपोर्ट इतना भी पावरफुल नहीं है कि हंड्रेड कंट्रीज़ विदाउट वीज़ा घूम सके हम, ठीक है। तो पहला स्टेटमेंट इसका क्या हो जाएगा, करेक्ट। देखो यहाँ पे करेक्ट पूछा गया है, ना कि इनकरेक्ट, तो ये विशेष ध्यान रखना है हमको। ओके, यहाँ देख लीजिए आप कि India का पासपोर्ट जो है इसकी रैंकिंग काफ़ी सुधर गई है, इसीलिए CRURRENT AFFAIRS में रहा 2021 में। हमारी जो रैंक है इस समय कितनी आ गई है, वो 83 आ गई है और Henley Passport Index में। और हमारा जो लास्ट ईयर जो थी वो 90 थी, तो हमने कितना सात अंक की बढ़त इसमें हासिल की है, अर्थात हमने सेवन डिजिट्स जो है सेवन रैंक इम्प्रूव किए हैं, हमने इम्प्रूव कर लिए। इम्प्रूव करने का मतलब कि पहले 90 थी लेकिन अब हमारी 83 हो गई है। और भारत की एक और क्या सिचुएशन है कि भारत का अब जो है 60 कंट्रीज़ में भारत के जो सिटीजन्स हैं वो 60 देश ऐसे हैं जो वीज़ा की आवश्यकता वहाँ पर जाने के लिए आपको नहीं है, वहाँ आपको वीज़ा की ज़रूरत नहीं है, आप बिना ही वीज़ा के केवल आपके पास आपके कंट्री का अर्थात India का पासपोर्ट अगर है।
तो आप वहाँ जा, जा सकते हैं। बाकी फॉर्मेलिटीज़ उस देश में जाने के बाद हो जाती हैं। जबकि अगर हम Japan की बात करें तो विश्व में सबसे ज़्यादा पावरफुल पासपोर्ट माना जाता है Japan का। क्यों? क्योंकि यहाँ के सिटीजन्स हैं, यहाँ के जो लोग हैं वो बहुत ज़्यादा कैसे माने जाते हैं, क्रेडिबल माने जाते हैं और डिसिप्लिन भी माने जाते हैं। बहुत ज़्यादा मीन्स गंदगी वगैरह ये सब नहीं करना माने जाते हैं। इसलिए इनको बहुत सारे कंट्रीज़ में बिना वीज़ा के क्या मिल जाती है, एंट्री मिल जाती है। यहाँ पर आप देख लीजिए कि हमको कितने कंट्रीज़ की मीन्स बिना वीज़ा 60, ठीक है। और अभी रिसेंटली दो नए देश इसमें ऐड हुए हैं, अर्मेनिया और ओमान। इन दोनों में भी बिना वीज़ा के India के लोग जा सकते हैं। और 2006 से ये इंडेक्स जो आना स्टार्ट हुई है तो तब से हमने 35 देशों में क्या कर लिया है, नए 35 देश हमने इसमें जोड़ लिए हैं। जैसे एग्जाम्पल अगर हम देखें तो ज़्यादातर जो नॉर्थ के कंट्रीज़ हैं, जो ग्लोबल नॉर्थ जिनको हम बोलते हैं, मतलब यूरोप हो गया, नॉर्थ अमेरिका हो गया, कनाडा वगैरह ये सब हो गया, तो उनके जो कंट्रीज़ हैं उनकी जो पासपोर्ट इंडेक्स है हेनले वाली, उसमें ज़्यादा अच्छी रैंक है, हाई है। जबकि एक साउथ के कंट्रीज़ की अगर हम बात करें, साउथ के कंट्रीज़ मतलब जैसे भाई अफ्रीका हो गया और एशिया हो गया, ठीक है, ब्राज़ील वाला जो मीन्स साउथ अमेरिका जिसको हम बोल देते हैं, ये हो गया। इनके जो कंट्रीज़ हैं उनके लोगों को बहुत ज़्यादा देशों में बिना वीज़ा के घूमने की परमिशन नहीं है। जैसे कि एग्जांपल के लिए देखें हम, देखो स्वीडन और यूएसए, ये ऐसे देश हैं कि यहाँ के नागरिक 180 देशों में बिना वीज़ा के जा सकते हैं। तो देखो कितनी इनकी क्रेडिबिलिटी है यहाँ के लोगों की, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करते हैं, बाकी देखो इनको नहीं पूछा जाता कि 50 में कौन घूम सकता है वगैरह, ये तो बस वैसे ही है, ये याद नहीं रखना है। नेक्स्ट हम बात करते हैं question number 5, International Solar Alliance was conceived as a joint effort. किस किस का जॉइंट एफर्ट? India और Japan का। किसके लिए? To mobilise efforts against climate change through the deployment of solar energy solutions. Means यहाँ ये कहना चाह रहा है, हिंदी में अगर हम बात करें तो जो इंटरनेशनल सोलर अलायंस है, इसकी स्थापना जो हुई थी, इसका इनिशिएटिव लिया था दो देशों ने लिया था मिलकर के, India और Japan ने। किसके लिए? कि जो क्लाइमेट चेंज हो रहा है उसको कंट्रोल करने के लिए सोलर एनर्जी पर ज़्यादा फोकस किया जाए, इसके लिए। दूसरा स्टेटमेंट कह रहा है the alliance is a treaty based intergovernmental organisation where most of the member countries lie either completely or partly between Tropic of Cancer and Tropic of Capricorn. Means इस इंटरनेशनल सोलर अलायंस के जो सदस्य हैं वो ज़्यादातर सदस्य कौन से हैं? जो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर मीन्स कर्क रेखा और मकर रेखा के बीच में आते हैं, या तो पूरी तरह या थोड़े कम आते हैं, ठीक है। और ये कैसा है? इंटर इंटर गवर्नमेंटल है। तो क्या ये स्टेटमेंट सही है? दूस-, तीसरा statement, International Solar Alliance has been conferred Observer status in United Nations, और यूनाइटेड नेशंस में इसको ऑब्जर्वर का स्टेटस मिल चुका है। तो इन तीनों स्टेटमेंट्स में से कौन से सही है? देखो सेकंड स्टेटमेंट बिल्कुल करेक्ट है कि हाँ इसी इंटर गवर्नमेंटल ट्रीटी है, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर और ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न के बीच के जो देश हैं वो इसमें शामिल हैं, या तो पूरी तरह हों या आधे हों। अभी इसको हम मैप पे देख लेंगे। नेक्स्ट अगर सोलर अलायंस की बात करें इसकी, तो ये यूनाइटेड नेशंस की जनरल असेंबली में इसको ऑब्जर्वर का स्टेटस मिल चुका है, तो ये भी स्टेटमेंट करेक्ट है। पहला वाला स्टेटमेंट हमारा कनेक्ट करेक्ट करेक्ट हो सकता था अगर यहाँ Japan की जगह फ्रांस हो जाता, ठीक है। तो इसलिए हमारा आंसर क्या सही है, दो और तीन, तो आंसर हमारा करेक्ट हो जाएगा सी। नेक्स्ट हम इसमें इसका एक्सप्लेनेशन देख लेते हैं। तो देखो यूएन की जनरल असेंबली ने इसको आईएसए को क्या दे दिया है, ऑब्जर्वर का स्टेटस दे दिया है, तो हमारा स्टेटमेंट करेक्ट। और इसको कंसीव किया गया था, किसका जॉइंट प्रयास था ये, इंडिया और फ्रांस का, ठीक है। भारत के प्रधानमंत्री मीन्स मोदी जी और वहाँ के जो शायद मैक्रो थे उन, उनका ये प्रयास था। कब, 2015 में। तब उन्होंने ये आइडिया लेकर के दोनों आए थे। कब, जब फ्रांस की पेरिस में जब बैठक हुई थी किसकी, यूएनएफसीसी की। इसकी फुल फॉर्म कई बार पूछ ली जाती है, तो इसकी फुल फॉर्म है United Nations framework on framework convention on climate change. ये इसकी फुल फॉर्म है कई बार। अच्छा दूसरा देखो एक क्वेश्चन और यहाँ से आपको मिल जाता है कि सी ओ पी ट्वेंटी वन की मीटिंग कहाँ हुई थी, तो इसकी हुई थी पेरिस में। कब हुई थी, 2015 में। ये क्वेश्चन आपको यहाँ से मिल गया। ये सारे रिपीटेड क्वेश्चन है, अगर आप ओल्ड ईयर क्वेश्चन उठा करके देखोगे तो ऐसे क्वेश्चन आपको बहुत सारे मिलेंगे। दूसरी बात, ये सब हमने देख लिया कि इसको हमने ऑब्जर्वर का स्टेटस मिल चुका है इंडिया को। अच्छा नेक्स्ट क्या है, participate in sessions and work, ये सब हो गया, ठीक है। नेक्स्ट क्या है, देखो इस आईएसए में, इंटरनेशनल सोलर अलायंस में लगभग 121 देश इसमें अब तक क्या हो चुके हैं, इसके मेंबर बन चुके हैं। या तो ये सारे के सारे वो हैं जिसमें मीन्स सूरज चमकता है, या तो पार्टली या पूरी तरह। ये किसके बीच में आते हैं, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर या ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न के बीच में आते हैं, कर्क रेखा और मकर रेखा के बीच में या तो पूरी तरह आते हैं या थोड़े बहुत आते हैं। ये ट्रीटी बेस्ड ऑर्गेनाइजेशन है, हाँ इसको ऑब्जर्वर स्टेटस भी मिला हुआ है। लेकिन एक बात इसमें और क्या, जो कंट्रीज इस ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न और ट्रॉपिक ऑफ कैंसर के बीच में नहीं आते या आधे अधूरे भी नहीं आते ऐसे, तो उनको भी इसकी मेंबरशिप मिल सकती है, लेकिन उनको वोटिंग राइट्स नहीं मिलेंगे, ये ध्यान रखिएगा। ऐसे स्टेटमेंट बहुत मिल जाते हैं एग्जाम में। ये देख लीजिए आप यहाँ पर कि ज़्यादातर देश जो इस ट्रॉपिक ऑफ कैंसर, अर्थात इसको बोलते हैं हिंदी में हम कर्क रेखा, ठीक है, कर्क रेखा, और इधर नीचे वाली कौन सी है, मकर रेखा, अब मकर रेखा नीचे होती है, ध्यान रख सकते हैं। क्यों? क्योंकि मक्कार लोग होते हैं वो नीचे ही होते हैं, ठीक है। तो ऐसे ध्यान रख सकते हैं आप कि देखो जो देश इसके कंप्लीटली बीच में आ रहे हों या आधे अधूरे ऐसे करके आ रहे हों यहाँ, तो वो इसके क्या हैं, सदस्य हैं, उनको वोटिंग राइट्स हैं। लेकिन अगर कोई देश इनके बीच में या आधा अधूरा भी नहीं आ रहा और काफ़ी दूर है वो, ठीक है, जैसे कि यहाँ का अगर कोई देश है, यहाँ पर मान लीजिए कोई देश है, तो इसका मेंबर तो हो सकता है लेकिन उसको वोटिंग राइट्स नहीं मिलेंगे। ये आपको यहाँ पर क्या रखना है, ध्यान रखना है। आज की डिस्कशन में हमारे पास इतना ही, और आप मेरे को बताइएगा कि ये कैसा आपको लगा, और आप इसको लाइक कर दीजिएगा अगर आपको पसंद आ रहा है। और ये सीरीज़ हमारी कंटिन्यूस ऐसे ही चलती रहेगी। और चैनल को आप एक बार सब्सक्राइब ज़रूर कर लें जिससे को आपको अपडेट्स मिले। और आप इसमें और क्या इम्प्रूवमेंट चाहते हैं, ऐसा क्या नया चाहते हैं जिससे कि और आपके फ़ायदे की बात इसमें हो, वो सब आप मेरे को कमेंट्स करके बताएं। चैनल पर हमारी टीम उस पर फिर क्या करेगी, काम करेगी। और आपके सजेशंस को, आपके शिकायतों को हम welcome करते हैं कि आप बेधड़क होकर के, निश्चिंत होकर के हमें बताएं। आज के डिस्कशन में इतना ही। Thank you very much for discussion.